कर्नाटक में सियासी ड्रामे के बीच कांग्रेस सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बीजेपी पर निशाना साधा है। सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया का दावा है कि कर्नाटक में जेडीएस और कांग्रेस मिलकर सरकार बनाएँगी। कर्नाटक में चल रहे हाई वोल्टेज सियासी ड्रामे के बीच बीजेपी नेता बीएस येदियुरप्पा ने भले ही तीसरी बार कर्नाटक के मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली हो, लेकिन कांग्रेस की उम्मीदें अभी भी कम नहीं हुई हैं। madhya pradesh चुनाव प्रभार समिति के अध्यक्ष ज्योतिरादित्य सिंधिया कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीएस की सरकार बनने का दावा कर रहे हैं।
कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीएस साथ में मिलकर सरकार बनाने के लिए कटिबद्ध हैं, राज्यपाल से भी मिल चुके हैं। भाजपा की जो कोशिश है कि चट भी मेरी और पट भी मेरी,
साथ ही सिंधिया ने भाजपा सरकार पर जमकर हमला बोलते हुए कहा कि आज भारत का संविधान और प्रजातंत्र खतरे में है। यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार प्रमाणित कर रही है।
जो गोवा और मणिपुर में हुआ वो अब आवेद हो गया कर्नाटक के लिए। एक रूल प्रजातंत्र में सभी के लिए होता है, नियम आपके कन्वीनियंस के आधार पर बदले नहीं जाते। और इसलिए हम कहते हैं कर, कई बार कि प्रजातंत्र आज खतरे में है, संविधान आज खतरे में है, नियम और कानून आज खतरे में है, देश का एक एक नागरिक आज खतरे में है। और ये बारंबार मोदी जी और उनकी सरकार प्रमाणित कर रही है कि किस तरीके से इस प्रजातंत्र को पूरी तरह से कुचलने का कार्य उनकी सरकार कर रही है।
कुल मिलाकर सिंधिया के दावे और कर्नाटक के हाई वोल्टेज ड्रामे के बाद अब देखना दिलचस्प होगा कि सरकार किसकी बनती है। Bureau report, MP news, Bhopal.